इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सामान्य ज्ञान के 100 महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। सभी प्रश्न सेलेक्टेड है, एग्जाम से रिलेटेड है, इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। उस नदी के किनारे का नाम बताइए जहां पर हड़प्पा स्थित है। सही उत्तर है रावी नदी के किनारे हड़प्पा स्थित है। कालीबंगन किस जगह पर स्थित है? राजस्थान में। हड़प्पा सभ्यता को किस युग की सभ्यता माना जाता है? नाम बताइए। सही उत्तर है कांस्य युग। कांस्य युग। किस धातु का ज्ञान सिंधु घाटी के निवासियों को नहीं था? लोहा, सोना, चांदी, तांबा। इंडिका की रचना किस व्यक्ति ने की थी? मैगस्थनीज ने। सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड हैं दोस्तों, एग्जाम से रिलेटेड हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। गुप्तों के शासनकाल में उस चीनी यात्री का नाम बताइए जो भारत आया था। सही उत्तर है फहान। महाभारत की रचना किस व्यक्ति ने की थी? उनका नाम बताइए। वेद व्यास ने। महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला था? 18 दिन तक। कुरुवंश की राजधानी किस जगह थी? हस्तिनापुर। हस्तिनापुर। त्रिपिटक साहित्य किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से। किस शासनकाल में तृतीय बौद्ध संगीत हुआ? अशोक के समय में। अकबरनामा या आइन ए अकबरी की रचना किस व्यक्ति ने की थी? अबुल फजल। अकबर के वित्त मंत्री का नाम बताइए। टोडरमल। अकबर के वित्त मंत्री के नाम दोस्तों टोडरमल था। पुराणों की संख्या कितनी है? 18। दोस्तों पुराणों की संख्या 18 है, याद रखिएगा। किस मुगल सम्राट ने तंबाकू का सेवन सबसे पहले किया था? अकबर ने। प्रथम युद्ध पानीपत का कब हुआ था? 1526 ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह किस जगह स्थित है? अजमेर में। किस साल दीन ए इलामी धर्म अकबर ने चलाया था? 1582 ईस्वी में। सबसे ज्यादा विकास स्थापत्य काल का किसके शासनकाल में हुआ था? शाहजहां के काल में। विजयनगर साम्राज्य को किसने स्थापित किया था? सही उत्तर है हरिहर और बुक्का ने। गोपुरम क्या है? तो दोस्तों मंदिर का प्रवेश द्वार होता था गोपुरम। किस राज्य से हम्पी नगर संबंधित है? विजयनगर से। विजयनगर के शासकों ने खुद को क्या कहकर संबोधित किया था? राय।
भक्ति आंदोलन का आरंभ उत्तर भारत में किस संत ने शुरू किया था? रामानंद ने। रामानंद संत ने। राबिया किस तरह की संत थी? रहस्यवादी संत। इब्न बतूता किस देश का यात्री था? मोरक्को देश का। भारत में अलबरूनी छीन किसके साथ आया था? सही उत्तर है महमूद गजनवी के साथ। संथाल विद्रोह किसका नेता था? नाम बताइए। सही उत्तर है सिंधु और कान्हू का। दामिन एको क्या था? भूभाग। अस्थायी बंदोबस्त किस देश में लागू किया गया था? तो सही उत्तर है बंगाल में। इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? सोलह सौ ईस्वी में। अस्थायी बंदोबस्त किससे संबंधित है? सही उत्तर है वेलेजली से। संथाल विद्रोह कब हुआ था? 1855 ईस्वी में। व्यपगत सिद्धांत का संबंध किससे है? नाम बताइए। सही उत्तर है लॉर्ड डलहौजी से। अठारह की क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? 10 मई अठारह सौ सत्तावन। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय बिहार राज्य में क्रांति के नेता का नाम क्या था? तो सही उत्तर है Kunwar Singh. Gateway of India का निर्माण किस सन में हुआ था? उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। दिल्ली चलो का नारा किस व्यक्ति ने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने। जालियांवाला बाग हत्याकांड किस सन में हुआ था? सही उत्तर है उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में अमृतसर में। काला कानून को क्या कहा गया? Rowlatt Act. Poona समझौता किस सन में किया गया था? उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में। चंपारण सत्याग्रह बिहार में कब आरंभ हुआ था? उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में चंपारण सत्याग्रह आरंभ हुआ था। असहयोग आंदोलन किस सन में शुरू हुआ? उन्नीस सौ बीस ईस्वी में। उन्नीस सौ बीस ईस्वी में किस आंदोलन का आरंभ किया गया था? नाम बताइए। सही उत्तर है असहयोग आंदोलन। मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ छह ईस्वी में। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम को किस सन में पारित किया गया था? 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में। संप्रभुता निहित भारतीय संविधान के अनुसार किसमें है? राष्ट्रपति। समुद्रगुप्त यूरोप का कौन था? तो सही उत्तर है नेपोलियन। किस शासक ने दिल्ली से दौलताबाद राजधानी को परिवर्तित किया था? मुहम्मद तुगलक ने।
असैनिक और सैनिक सेवा के लिए दिया जाने वाला विजयनगर साम्राज्य भूमि दान को क्या कहा जाता है? अमरभ। अमरभ। किसका उपदेश बीजक में संग्रहित है? सही उत्तर है कबीर का। किस मुगल शासक के दरबार में कैप्टन हांकिस आया था? नाम बताइए। जहांगीर। सबसे पहले भारत आने वाला पहला यूरोपियन का नाम बताइए। पुर्तगाल। रेलवे की शुरुआत भारत में कब हुई थी? तो इसका सही उत्तर है अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। भारत की पहली महिला राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष का नाम बताइए। एनी बेसेंट। भारतीय संविधान का पिता किसे कहा जाता है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को। विरूपाक्ष मंदिर किस जगह स्थित है? हम्पी में। द्वितीय विश्व युद्ध की घोषणा किस सन में हुई और किसने की थी? तो सही उत्तर है तीन सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में ब्रिटेन में जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की थी, द्वितीय विश्व युद्ध की। पहली बैठक संविधान सभा की कब हुई? 9 दिसंबर 1946 को। पहली बार भारतीय संविधान सभा पर हस्ताक्षर कब किया गया था? 24 जनवरी 1950 को। रूस में समाजवादी राज्य की स्थापना 1917 में किसने की थी? लेनिन ने। भारत के पहले गृह मंत्री का नाम बताइए। सरदार वल्लभ भाई पटेल। सीमांत गांधी के नाम से किसको जाना जाता है? खान अब्दुल गफ्फार खां को। कश्मीर के विलय पत्र पर किसने हस्ताक्षर किया था? राजा हरि सिंह ने। राज्य के पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष का नाम बताइए। न्यायमूर्ति फजल अली। भारत का हिस्सा सिक्किम किस सन में बना? उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में। राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना किस सन में की गई? सही उत्तर है उन्नीस सौ तिरपन में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस सन में की गई? अठारह सौ पचासी ईस्वी में। नेहरू की मृत्यु के बाद उनका राजनीतिक उत्तरदायी किसे बनाया गया? लाल बहादुर शास्त्री को। आपातकाल भारत में कब लागू किया गया था? उन्नीस सौ पचहत्तर में, 25 जून उन्नीस सौ पचहत्तर को। 25 जून उन्नीस सौ पचहत्तर को। वित्तीय आपातकाल भारत संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा लगने की अनुमति है? एक्ट तीन सौ साठ के। मेमलुक शब्द का मतलब क्या होता है? सही उत्तर है ऐसा दास जिसको जन्म देने वाले माता पिता दास ना हो। बृहदेश्वर मंदिर को किसने बनाया था? सही उत्तर है राजा राज। राजा राज ने। वुड डिस्पैच की उपलब्धियों को मूल्यांकन करने के लिए कौन से आयोग का गठन किया गया था?
हंटर आयोग का। वंदे मातरम गायन के लिए किस आंदोलन के दौरान राजद्रोह की संज्ञा की गई थी? स्वदेशी आंदोलन के दौरान। अवज्ञा आंदोलन के दौरान त्रिचिनोपोली से वंदे मातरम तक मार्च का नेतृत्व किस व्यक्ति ने किया था? सही उत्तर है राजगोपालचारी जी ने। मौर्य साम्राज्य के संस्थापक का नाम बताइए। चंद्रगुप्त मौर्य ने। अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी? सही उत्तर है कौटिल्य यानी चाणक्य ने। कौटिल्य या चाणक्य। उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने राज दरबार में मेगास्थनीज में राजपूत के रूप में काम किया था। तो सही उत्तर है राज चंद्रगुप्त मौर्य। सही उत्तर चंद्रगुप्त मौर्य। हड़प्पा संस्कृति की खोज किस सन में की गई थी? उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। हड़प्पा का क्षेत्रफल कितना है? सही उत्तर है बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ साठ किलोमीटर। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के बीच दूरी बताइए। छः सौ सत्तर किलोमीटर है। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के बीच छः सौ सत्तर किलोमीटर की दूरी है। किसे मृतकों का टीला कहा जाता है? मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला कहा जाता है। मोहनजोदड़ो का अर्थ बताइए। तो सही उत्तर है मृतकों का टीला। मगध की राजधानी का नाम बताइए। तो सही उत्तर है पाटलिपुत्र। कौटिल्य की कृति किसे कहा जाता है? अर्थशास्त्र। जपत शब्द से क्या तात्पर्य है? जहां लोग अपना घर बनाते हैं। जपत शब्द से तात्पर्य है जहां लोग अपना घर बनाते हैं। पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो सही उत्तर है उदयभद्र के द्वारा। सामाजिक ग्रंथों में वज्जी को क्या कहा गया? गणतंत्र। तक्षशिला कहाँ पर स्थित है? उस देश का नाम बताइए। तो सही उत्तर है पाकिस्तान में तक्षशिला स्थित है। सबसे पहले धम्म की शुरुआत किसने की थी? तो सही उत्तर है अशोक ने। अशोक ने। किसको गंगा का पुत्र कहा जाता है? तो सही उत्तर है भीष्म को। इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर सौ, महाभारत की रचना किस भाषा में की गई? तो सही उत्तर है संस्कृत में। तो दोस्तों ये थे इतिहास के सौ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा।
अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही मोस्ट GK जीएस वीडियो पढ़ने के लिए।